दोस्तों Jr.NTR करोड़ों के मालिक हैं। दोस्तों Jr.NTR एक फिल्म में काम करने के लिए बहुत ज़्यादा फीस चार्ज करते हैं, जो साउथ में शायद ही कोई एक्टर चार्ज करता होगा। और दोस्तों Jr.NTR अपनी पर्सनल लाइफ के चलते अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। दोस्तों जब इन्होंने सगाई की तो इनकी होने वाली पत्नी लक्ष्मी प्रणाति सिर्फ सत्रह साल की थी। दोस्तों Jr.NTR का क्रेज अब साउथ में ही नहीं बल्कि पूरी इंडिया में देखा जा रहा है। दोस्त उनकी फिल्म RRR की सक्सेस के बाद उनको पेन इंडिया स्टार माना जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि Jr.NTR के पिता नंदामुरी हरिकृष्णा खुद तेलुगु एक्टर हैं। वहीं इनके दादा ntr ramarao आंध्र प्रदेश के पूर्व सीएम और पूर्व तेलुगु एक्टर थे। दोस्तों Jr.NTR का असली नाम तारक है। हालांकि दादाजी के नाम पर Jr.NTR नाम से उन्हें पहचान मिली है। बचपन में Jr.NTR के नाम से इम्प्रेस होकर डायरेक्टर रविंद्र ने rajamoli को उनकी फिल्म स्टूडेंट नंबर वन में लेने का सुझाव दिया। दोस्त इस फिल्म को बनाने में इतना ज़्यादा समय लगा कि उससे पहले ही नेत्रु चूड़ालानी मूवी से अपना फर्स्ट डेब्यू कर लिया। हिट फिल्में देने के बाद ntr की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि उनकी फिल्म आधा वाले की म्यूजिक लॉन्च में दस लाख से ज़्यादा फैंस पहुंचे। दस लाख लोग होने के बावजूद भी इस इवेंट में कोई भगदड़ नहीं हुई, लेकिन दो साल बाद एक इवेंट में एक फैन की भगदड़ में मौत हो गई। Jr.NTR ने इस परिवार को पाँच लाख दिए और साथ में ही इस परिवार को गोद ले लिया। दोस्तों Jr.NTR अपनी पर्सनल लाइफ के चलते अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। उन्होंने जब सगाई की तो उनकी होने वाली पत्नी सिर्फ सत्रह साल की थी। इस पर विजयवाड़ा के एक वकील ने उनके ऊपर चाइल्ड मैरिज एक्टर के तहत केस दर्ज करवाया था। दोस्तों विवादों से बचने के लिए एक्टर Jr.NTR ने लक्ष्मी के अठारह साल होने का इंतजार किया और फाइनली दो हज़ार ग्यारह में शादी कर ली। अठारह करोड़ में हुई इस शादी में दस हजार से ज्यादा लोग आए थे। दोस्तों साउथ के हाईएस्ट पेड एक्टर्स में Jr.NTR की नेटवर्थ चार सौ चालीस करोड़ रुपए की है। एक्टर हर फिल्म के लिए बीस करोड़ रुपए चार्ज करता है, लेकिन इन्होंने RRR फिल्म के लिए पैंतालीस करोड़ फीस ली थी। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा और अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।